नमस्कार जी, कैसे हैं आप सब? मैं Sumanjli Meshi-Da-Dhaba में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो लो जी, आज फिर से एक बार मैं आपके लिए लेकर आई हूँ खट्टे वाले बतऊं, यानी कि आ, मसाले वाले बैंगन। इससे पहले भी मैं आपके साथ भरवा बैंगन की रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ, वो हमारी रेसिपी पंजाबी में थी और यहाँ पर रेसिपी भी थोड़ी अलग है और हिंदी में आपके साथ शेयर कर रही हूँ ताकि सबको समझ आ जाए। तो यहाँ पे हमने छोटे बैंगन लिए, उनको धोया, साफ़ किया, बीच में उनमें प्लस का निशान लगा के कट कर लिया और अब मैं उन्हें ऑयल में हल्का सा भून रही हूँ और पाँच मिनट के लिए सिर्फ हम इसे कवर करेंगे और पाँच मिनट के बाद हम इसे देखेंगे तो ये देखिए बैंगन काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। पहले जो मैंने बैंगन की रेसिपी आपके साथ शेयर की थी उसमें हमने मसाला भर के उनको बनाया था, लेकिन यहाँ पे मैं इसे पहले इस तरीके से तेल में फ्राई कर रही हूँ, फिर हम इसका मसाला तैयार करेंगे। दोनों रेसिपी बहुत इंटरेस्टिंग है। पहले वाली रेसिपी आपने नहीं देखी तो उसका लिंक मैं वीडियो के लास्ट में दे दूँगी, उसे आप ज़रूर देखें। और ये देखिए यहाँ पे बैंगन सॉफ्ट हो गए हैं, इनका एक्स्ट्रा ऑयल निकालते हुए हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। तो यहाँ पर कढ़ाई में एक्स्ट्रा ऑयल को हमने निकाल लिया है, सिर्फ एक कड़छी के करीब हमने ऑयल रखा है। अब इसमें हम डाल रहे हैं एक छोटी चम्मच जीरा और दो पिंच के करीब हींग और इसे हम अच्छे से भून लेंगे। हल्का सा जो जीरा है ब्राउन हो जाएगा तब हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे तीन छोटे साइज़ के प्याज लिए थे और इस तरीके से जो चॉपर आता है हाथ वाला उसमें हमने इसको इस तरीके से चॉप कर लिया है। आप बारीक बारीक काट भी सकते हैं, इसमें थोड़ा इजी रहता है, फटाफट काम हो जाता है। अब हमें प्याज को बहुत अच्छे से भूनना है जब तक कि ये लाइट ब्राउन से कलर के नहीं हो जाते। तो ये देखिए यहाँ पर हमने प्याज को भून के तैयार कर लिया है, बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है। और अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच लहसुन का पेस्ट। आप चाहें तो यहाँ पे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। और मैं यहाँ पे मिर्ची जो है नहीं डाल रही हूँ क्योंकि बच्चों ने भी इसे खाना है। अगर आप तीखा पसंद करते हैं तो यहाँ पे लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमने लहसुन डाल दिया। अच्छा, मैंने यहाँ पे एक मसाला बनाया, बड़ा ही ज़बरदस्त मसाला है। आप कहेंगे तो मैं इसकी रेसिपी भी आपके साथ शेयर करूँगी। ये देखिए मैंने यहाँ पे ली थी सौंफ, खड़ा धनिया, साथ में हमने लिया है भुना और पीसा हुआ जीरा और सूखी जो लाल मिर्च आती है वो, और और भी एक दो मसाले हैं, थोड़े सीक्रेट रखते हैं क्योंकि इसकी रेसिपी जब आप मेरे से मांगेंगे ना तभी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो कोई बात नहीं, जल्दी ही रेसिपी दूंगी आपको। तो यहाँ पर ये जो छोटी चम्मच मैं आपको दिखा रही हूँ, इसी चम्मच के नाप से मैंने यहाँ पे दो चम्मच जो है ये मसाला ले लिया है। इससे तो खट्टे वाले बैंगनों में ना ज़बरदस्त वाला टेस्ट आने वाला है। साथ में डालेंगे हम आधी छोटी चम्मच हल्दी और साथ में ही इसमें जाएगी कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कि एक अच्छा सा कलर आएगा। तीखी लाल मिर्च मैं ऐड नहीं कर रही हूँ क्योंकि हम ये खट्टे जो है बैंगन बनाएंगे लेकिन तीखे नहीं, क्योंकि मेरे बच्चों को ये बहुत पसंद है लेकिन मिर्ची वो नहीं खाते हैं, तो इसलिए मैं यहाँ पर मिर्ची नहीं डाल रही हूँ। आप यहाँ पर अगर तीखा पसंद करते हैं तो मिर्ची डाल सकते हैं। तो अब हम मसाले को भूनने देते हैं एक बढ़िया सा कलर आने तक, और जब तक ये ऑयल नहीं छोड़ देता। ये देखिए कितना अच्छे से मसाला जो है तैयार हो गया है। अब मसाले को और भी अच्छे से भूनने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो लगभग हम यहाँ पे तीन से चार चम्मच के करीब पानी डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। आ, अभी भी अगर आपको मसाला जो है ड्राई लगेगा या चिपक रहा है तो थोड़ा सा पानी आप और भी ऐड कर सकते हैं। और धीरे धीरे इसको हमने मसाले को अच्छे से भूनना है। तो अभी थोड़ा सा मसाला चिपक रहा है तो मैं थोड़ा सा पानी और ऐड कर देती हूँ। चम्मच के ऊपर डालते हैं ताकि जो मसाले चिपके हैं वो भी उतर जाएं। तो इसे हम भून लेंगे। कितना प्यारा सा कलर आया है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। ये देखिए मसाला जो है हमारा बहुत अच्छे से भुज के तैयार है। काफ़ी अच्छे से ऑयल भी इसने जो है छोड़ दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। सेम उसी तरीके से मैंने यहाँ पे तीन लाल लाल टमाटर लिए थे, जिनको मैंने इस तरीके से चॉपर में चॉप कर लिया है। आप इसकी प्योरी भी ले सकते हैं। तो इस तरीके से लेंगे तो थोड़ा ग्रेवी अच्छी बनती है। तो अब टमाटर को भी अच्छे से हम इसके अंदर मिक्स करेंगे और साथ में अब हम इसमें ऐड कर देंगे नमक। नमक आपके अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग है, जितना आप खाते हैं। मैं यहाँ पर दो छोटी चम्मच नमक डाल रही हूँ और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही ज़बरदस्त जो है ये मसाला बैंगन की सब्ज़ी तैयार होने वाली है और आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और मैंने थोड़ा सा इसमें पानी डालकर अब इसे कवर कर दिया है और पाँच मिनट के बाद हम इसे चेक करेंगे। ये देखिए बहुत अच्छे से मसाला तैयार है। अगर आपको लगे मसाला नीचे लग रहा है तो बिल्कुल भी आ, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। पानी ज़रूर ऐड कर लें, मसाला जलना नहीं चाहिए। थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करते जाएं और अपना बढ़िया से एक मसाला बना के तैयार करें। जब मसाला इस स्टेज तक तैयार हो जाए तो फिर हमें इसमें डालना है एक छोटी चम्मच भर के आमचूर पाउडर और एक छोटी चम्मच जो है हमें डालना है इसमें गरम मसाला। तो दो चीज़ें डालने के बाद तो और भी इसमें स्वाद बढ़ने वाला है और मसाले को हमें अच्छे से भूनना है।
तो थोड़ा सा पानी मैं इसमें और ऐड करूँगी, जो हमने टमाटर पीसे थे उसी में थोड़ा सा पानी डालकर इसे हम डाल देते हैं, क्योंकि आमचूर और हमने गरम मसाला डाला है तो थोड़ा सा पानी उस टाइम पे ज़रूर डाल दें आप, ताकि उसकी गांठें ना बने। और अब हमने जो बैंगन फ्राई करके रखे थे ना, वो उस डाल देंगे। अब हमें जो है मसाला भी हमने अच्छे से पकाया है, बैंगन भी हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं, तो हमारा यहाँ पे काफ़ी टाइम जो है बच जाएगा। हमें ज़्यादा अब इसमें टाइम लगाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हम पाँच से सात मिनट कवर करेंगे, एक अच्छा सा कलर आ जाए और बैंगन के अंदर जो है ना मसालों का फ्लेवर आ जाए। तो यहाँ पर मैंने आ, इसको ढक दिया था, सिर्फ पाँच से सात मिनट के लिए कवर किया था। तो ये देखिए, आहा क्या बात है, कितना ज़बरदस्त कलर आया है और स्वाद तो भैया मुंह में पानी आ रहा है इस समय। तो बस फिर देर किस बात की, इस रेसिपी मैंने आप तक पहुंचा दी है। अब आप इसे ट्राई करें, बनाएं इसे लच्छा पराठा के साथ, सिंपल फुली फुली सी सॉफ्ट सॉफ्ट रोटियों के साथ इसे खाएं। मैं तो आज इसे पानी के हाथ की रोटी के साथ खाने वाली हूँ। अगर आपको पानी के हाथ की रोटी की रेसिपी भी चाहिए तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं, तो मैं झटपट से आपके साथ पानी के हाथ की रोटी भी लेकर आ जाऊंगी और उसके साथ आप इसको एंजॉय करें। आज की रेसिपी कैसी लगी, मैंने तो पूरे तरीके से आपके साथ शेयर की है। अब आपको लाइक और कमेंट करके मुझे बताना है कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी और आप इसे कब बनाने वाले हैं। तो चलिए फिर आप इसे बनाइए और मैं आती हूँ अपनी एक बढ़िया सी और टेस्टी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye.